नमस्कार दोस्तों, सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel dksaini study point में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों ptet 2nd counselling का रिजल्ट आ गया था, जैसा कि मैंने वीडियो बनाकर कल आपको बता भी दिया था, आपने चेक भी कर लिया होगा। बहुत सारे विद्यार्थियों को जो कॉलेज है वो अलॉट भी हो चुका है, लेकिन ऐसे भी विद्यार्थी हैं जिनको कॉलेज नहीं मिला है, या तो उनके कम नंबर थे या फिर उन्होंने फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार से जो कॉलेज सेलेक्ट करते हैं वो कम कॉलेज सेलेक्ट किए होंगे, इस वजह से जो है उनको कॉलेज नहीं मिला है। जबकि मैं हर बार आपको बताता हूं कि ये गलती आपको नहीं करना है, इस प्रकार से कॉलेज सेलेक्ट करना है। लेकिन क्या है कि बहुत सारे विद्यार्थी या तो हमसे लेट जुड़े हैं, इस कारणवश वो हमारी वीडियो को देख नहीं पाते हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है, क्योंकि यहाँ पर सीटें खाली रह गई हैं। जी हाँ दोस्तों, कितनी सीटें खाली हैं वो तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि एक और लिस्ट जारी हो सकती है, या फिर यदि आपसे कॉलेज वगैरह सेलेक्ट करवाए जाते हैं तो उसका क्या प्रोसेस रहेगा, कोई जो भी अपडेट आएगी सबसे पहले आपको हमारे चैनल से मिलेगी सूचना। तो दोस्तों चैनल से ज़रूर जुड़े, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको दबा लीजिए। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, ताकि आप किसी भी प्रकार की कोई गलती ना कर सकें। तो दोस्तों खुशखबरी है, एक और लिस्ट आपके सामने आ सकती है, या हो सकता है रीचॉइस आपसे करवा ली जाए। जो कुछ अपडेट होगा आपको हमारे चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कितनी सीटें यहाँ पर खाली हैं, और उन विद्यार्थियों की भी बात करेंगे जिनको कॉलेज मिल गया है, अब उनको क्या गलती नहीं करनी है, और जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको क्या गलती नहीं करनी है, सारा कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख लीजिए, आज की न्यूज़ है बी ए बी एड में नौ सौ सड़सठ सीटें खाली हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है बी ए बी एड में कितनी सीटें खाली हैं। जो चार वर्षीय बी ए बी एड होता है उसमें नौ सौ सड़सठ सीटें खाली हैं। बी एस सी बी एड में अब चार हज़ार छः सौ चालीस सीटें खाली भरना है जो मुश्किल है, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। अर्थात बी ए बी एड और बी एस सी बी एड दोनों में जो सीटें हैं वो खाली यहाँ पर रह चुकी है। ptet 2nd counselling के लिए जो ये लिस्ट जारी हुई है उसमें दो वर्षीय बी एड में दो वर्षीय बी एड में तेरह हज़ार आठ सौ सत्तानवे सीटें जो हैं अलॉट हो चुकी है। अब एक एक करके दोस्तों मैं यहाँ पर आपको पढ़कर सुना रहा हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि क्या गलती आपको नहीं करनी है। प्रदेश के बीएड कॉलेज में दो व चार वर्षीय बीएड कोर्स में प्रवेश के लिए आयोजित पीटीटी में सेकेंड राउंड counselling के बाद में सोमवार को सीट अलॉटमेंट लिस्ट जारी कर दी गई है। दो वर्षीय बीएड में तेरह हज़ार आठ सौ सत्तानवे सीटें अलॉट होने के साथ ही रिकॉर्ड निन्यानवे पॉइंट पचानवे परसेंट सीटें भर चुकी है। जो भी दो साल की बीएड कर रहे हैं वहाँ पर सीटें खाली बहुत कम बची है, मात्र इक्यावन सीटें खाली है। निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे, निन्यानवे पॉइंट पचानवे परसेंट जो सीट है यहाँ पर भर चुकी है। आप देख सकते हैं मात्र इक्यावन सीट यहाँ पर खाली है। वहीं चार वर्षीय जो बी ए बी एड है उसमें चार हज़ार दो सौ सैंतीस सीटें अलॉट होने के बाद अब केवल नौ सौ सड़सठ सीट खाली हैं। जो भी बी ए बी एड के लिए सोच रहे हैं तो अभी नौ सौ सड़सठ सीट यहाँ पर खाली है। लेकिन बी एस सी बी एड में सीटें भरना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि बी एस टी सी की counselling प्रक्रिया चल रही है, इस वजह से बहुत सारे विद्यार्थी वहाँ पर चले गए हैं। तो दोस्तों करीब 22 परसेंट सीट, सबसे ज़्यादा सीट खाली है बीएससी बीएड के अंदर। अब मोटा मोटा यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए ये इस न्यूज़ को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है। देखिए दो वर्षीय बीएड में जो है केवल कितनी सीटें खाली हैं, मात्र इक्यावन सीटें खाली हैं, साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। अब इक्यावन सीटें दो वर्षीय बीएड के अंदर खाली हैं। ये सीटें कुछ आरक्षित श्रेणी की सीटें होने से ही नहीं भर पाई हैं। हालांकि रिपोर्टिंग के बाद में कुछ सीटें खाली और हो जाएंगी, क्योंकि अब जिनका कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है तो बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो रिपोर्टिंग नहीं करवाएंगे, या तो दूर होने की वजह से या किसी भी कारणवश यदि वो नहीं करवाते हैं तो और भी सीट यहाँ पर खाली हो सकती हैं। तो फिलहाल तो इक्यावन सीटें खाली हैं और बाकी सीटों का जो विवरण है वो आपको उनतीस तारीख बाद पता चलेगा। जो कुछ अपडेट आएगी वो हम हमारे चैनल पे आपको बता देंगे। तो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, मात्र दो साल वाली बीएड के अंदर इक्यावन सीटें खाली हैं और बीए बीएड के अंदर बीए बीएड के अंदर नौ सौ सड़सठ सीटें यहाँ पर जो है फ़िलहाल खाली है। बीएससी बीएड में बाईस परसेंट सीटें जो हैं खाली हैं और भरना भी मुश्किल है, क्योंकि जो डीएलएड की यहाँ पर चल रही है counselling प्रक्रिया उसके अंदर रुचि दिखा रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट, इसलिए बीएससी बीएड की सीटें भरना यहाँ पर मुश्किल है। लेकिन कितनी सीटें खाली हैं वो मैंने आपको बता दी है। यहाँ पर है चार हज़ार छः सौ चालीस सीट अभी भी खाली है, चार हज़ार छः सौ चालीस सीट यहाँ पर खाली है। तो टोटल यदि हम बात करें तो देखिए चार हज़ार छः सौ चालीस सीट तो बीएससी बीएड के अंदर है, नौ सौ सड़सठ सीट बीए बीएड के अंदर खाली है और इक्यावन सीट जो है वो किस में खाली है, वो है दो साल की बीएड के अंदर। तो टोटल आप देख लीजिए कितना हो रहा है, इतनी सीटें जो है फ़िलहाल यहाँ पर खाली चल रही हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, पीटीटी में दो वर्षीय बीए दो वर्षीय बीएड में सौ परसेंट सीटें यहाँ पर लगभग लगभग भर चुकी है। चार वर्षीय बीएड में सीटें ज़रूर यहाँ पर खाली हैं, तो रिपोर्टिंग के बाद खाली सीटों पर यहाँ पर निर्णय लिया जाएगा। अब जो खाली सीटें रहेंगी उसके लिए अलग से लिस्ट निकालेंगे या फिर वेटिंग लिस्ट जारी करेंगे या फिर दोबारा से रीचॉइस करवाएंगे। तो जो भी कुछ निर्णय ये लिया जाएगा आप हमारे चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।